नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के panchang की। आज दिनांक है 5 जून सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। आषाढ़ मास है, कृष्ण पक्ष है, ग्रीष्म ऋतु है, तिथि प्रतिपदा है और आज का वार है सोमवार। आज विश्व पर्यावरण दिवस है। आज के नक्षत्र की बात करें तो मूल नक्षत्र पूरे दिन और रात्रि एक बज के तेईस मिनट तक रहेगा। योग साध्य है सुबह आठ बज के अड़तालीस मिनट तक, उसके बाद में शुभ और शुक्ल योग रहेंगे। तो योग की दृष्टि से आज का दिन बहुत ही शुभ योग कारक है, इसका सदुपयोग करें। करण तैतिल है शाम पांच बज के सत्रह मिनट तक, आगे वणिज करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के बाईस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के सोलह मिनट का है। आज का राहु काल सुबह साढ़े सात से नौ बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टालना है, इसमें कोई शुभ कार्य शुरू नहीं करते, लंबी यात्रा पे बिल्कुल नहीं निकलना चाहिए। प्रातः काल का राहु काल होने से ये समय दुर्गा नाम स्मरण में काम में लीजिए, क्योंकि राहु की पीड़ा का इससे शमन हो जाता है और भगवती की विशेष अनुकंपा भी होती है। अभिजीत मुहूर्त आज ग्यारह बज के इक्यावन मिनट से दोपहर बारह सैंतालीस के बीच में है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी आएंगे, इनको बहुत ध्यान से समझिएगा, सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये हैं दोपहर बारह बज के सैंतालीस मिनट, एक बज के बयालीस मिनट, दोपहर बाद तीन बज के तैंतीस मिनट और चार बज के उनतीस मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों पूर्व दिशा में है, तो पहली कोशिश तो ये करें कि पूर्व की यात्रा को टाल दें, लेकिन अगर जाना बहुत जरूरी है तो परिहार करके निकलें। परिहार बहुत सरल है, पूर्व की ओर मुख कीजिए, दर्पण में अपना मुख देखिए, पांच कदम पीछे चलिए और अपने इष्ट भगवान श्री राम इनको अपने हृदय में धारण कीजिए और इनसे प्रार्थना करके फिर यात्रा पर निकलिए। तो यात्रा शुभ मंगल में सुरक्षित और जिस कार्य से जा रहे थे वो कार्य भी सिद्ध हो जाता है। आज का शुभ समय दर्शकों यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह नौ बजे से दस बज के पैंतीस मिनट के बीच और दोपहर दो बज के दस मिनट से शाम सात बज के दस मिनट। ये दोनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ है। तो ऐसी कोई कोशिश करते हैं, अच्छे एफर्ट्स करते हैं, तो इन समय का ध्यान रखते हुए कीजिए तो सफलता के चांसेस ज्यादा मिलेंगे। आज की चंद्र राशि दर्शकों धनु है। चंद्रमा धनु राशि से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का ये दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों को मिलेगा भाग्योदय का अवसर, धर्म कर्म में रहेगी विशेष रुचि। वृष राशि वालों को पेट संबंधित पीड़ा और भोजन से अरुचि जैसी समस्या आज आ सकती है। मिथुन राशि वालों को पार्टनरशिप के व्यापार में, व्यवसाय में चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। कर्क राशि वालों को ननिहाल पक्ष से किसी बात को लेकर मनमुटाव संभव है। सिंह राशि वाले छात्र छात्राओं, स्पोर्ट्स से जुड़े हुए लोगों के लिए योग कारक दिन है। और कन्या राशि वालों को आज हो सकता है कोई चुभती हुई बात सुननी पड़े, वो भी अपने लोगों से ही। तुला राशि वालों को आज पुराने मित्रों से मिलकर अच्छा लगेगा, भाग्य भी साथ देगा। वृश्चिक राशि वालों को आर्थिक लाभ होंगे, पुराना निवेश काम आ सकता है। धनु राशि वाले रहेंगे आत्मविश्वास से लबरेज, लेकिन स्वास्थ्य समस्याएं बनी रह सकती है।
और मकर राशि वाले आज बेवजह की कष्टदायक यात्रा पर निकलते दिखेंगे। कुंभ राशि वाले किसी ठोस काम धंधे की प्लानिंग कर सकते हैं और मीन राशि वाले करियर में पाएंगे एक नई ऊंचाई और बहुत सारा प्रोत्साहन। अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुंदर और सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, आज विश्व पर्यावरण दिवस के दिन आज की ज्ञान चर्चा में हम समझेंगे कि किन राशियों को कौन से वृक्ष लगाने से अत्यंत ही लाभ हुआ करता है। मेष राशि की सबसे पहले बात करते हैं। मेष राशि वालों को आंवले और गूलर के पौधे लगाने चाहिए। वृष राशि के लोगों को, जिनके स्वामी शुक्र होते हैं, तो आज जामुन बबूल के पेड़ लगाइए। ऐसे ही मिथुन राशि वालों को बांस का पौधा लगाना चाहिए और कर्क राशि वालों के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा कि पीपल का पौधा या फिर नाग केसर का पौधा लगाएं। सिंह राशि वालों के स्वामी सूर्य माने जाते हैं, इसलिए इस राशि के जातकों को बरगद, पलाश या फिर पाकड़ के पेड़ लगाने चाहिए। कन्या राशि के लोगों को चमेली, अमरूद और बिल्व के पौधे लगाने चाहिए। तुला राशि वालों को, जिनके स्वामी शुक्र माने जाते हैं, इन राशि के लोगों को अर्जुन, चीकू, अशोक और नागकेशर के पौधे लगाने चाहिए। और मंगल के स्वामित्व वाली वृश्चिक राशि के लोगों को सेमल और खेर के पेड़ लगाने चाहिए। इसके साथ ही लाल पुष्प वाले पेड़ पौधे लगाना आपके लिए बहुत शुभ होगा। धनु राशि के स्वामी गुरु हैं और गुरु को प्रसन्न करने के लिए आप राल और कदम्ब का पौधा लगाइए। मकर राशि के स्वामी शनि होते हैं, इसलिए इस राशि के जातकों के लिए कटहल और पीपल के पौधे लगाने लाभदायक सिद्ध होंगे। कुंभ राशि के जातकों को शमी, बरगद और नीम के वृक्ष लगाने चाहिए और मीन राशि वालों को आम का वृक्ष लगाना चाहिए, तो बहुत ही शुभ रहता है। इस प्रकार से बारह राशि वाले इस प्रकार पेड़ पौधे लगाएंगे तो ग्रह भी अच्छे होंगे और पर्यावरण को भी बहुत ही ज्यादा लाभ मिलेगा। तो आज की ज्ञान चर्चा में ये बहुत ही अच्छी चीज आप समझिए और अपने जीवन में उतारिए। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सारी समस्याओं के सरल समाधान आपको देंगे, जिन्हें करके आप असफलता और अड़चनों को पीछे छोड़ते हुए अपने जीवन में सफलता की ओर, समृद्धि की ओर दृढ़ता से अग्रसर होंगे। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन लोगों का जन्मदिन है, आप सभी लोग आज भगवान शिवजी पर गंगा जल, गौ माता के दूध और घी द्वारा अभिषेक करें, शिव पंचाक्षर स्तोत्र के ग्यारह पाठ करें और अंधे बच्चों के किसी आश्रम में जाकर दूध और दूध से बनी हुई मिठाई बांटें। तो आने वाला पूरा वर्ष बहुत ही शुभ और साक्षात महादेव की कृपा से परिपूर्ण संपन्न रहेगा, इसमें कोई भी संदेह नहीं। ऐसे ही दर्शकों, जीवन में जब सब ओर से संकट आते दिखे और लगे कि जीवन में अब कहीं से कुछ भी अच्छा नहीं हो सकता, जहां देखो वहां विरोधी निंदक आ रहे, तो समझ जाओ कि विपरीत ग्रह दशा भी है, वास्तु भी विपरीत हो गई है और इष्ट कृपा, कुलदेवी, पितृ कृपा, ये सब भी विपरीत चल रही है, यानी ये भी हम तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। जब ऐसा समय जीवन में आता है तो ये समय नहीं बताता कि आप अभी हीन स्थिति में, आपके अपने रिश्तेदार, आपके मित्र, आपके पड़ोसी अपने व्यवहार से ये दर्शा देते हैं।
तो ऐसी स्थिति जब जीवन में आए तो सब कुछ भूल कर या तो महादेव की शरण लीजिए या भगवान श्री कृष्ण की शरण लीजिए। अपने अपने स्वभाव और भक्ति प्राबल्य के अनुसार कोई भी एक परमात्मा स्वरूप की आप शरण लें। तो जो भगवान शिव जी का पूजन करना चाहें उन्हें ब्रह्म मुहूर्त में उठकर किसी निकटतम शिव मंदिर जाना है, वहां साफ सफाई कीजिए, पूरी निष्ठा से साफ सफाई कीजिए। उसके बाद में जल, कच्चा दूध अर्पित कर महादेव पर त्रिदल बिल्व पत्र अर्पित करें, चंदन घिसकर उनके त्रिपुंड का तिलक करें, स्वयं के भी त्रिपुंड का तिलक ललाट पे करें और फिर आप आराम से वहां बैठकर रोजाना नित्य आर्त भाव से पूर्णतः शरणागत होकर भगवान के, और फिर इस अति सिद्ध महासिद्ध मंत्र की 11 माला का जाप आप शुरू कर दीजिए। मंत्र ध्यान से समझिएगा। मंत्र इस प्रकार है: ओम महेशाय त्रिनेत्राय नमस्ते शूलपाणये प्रणते क्लेशनाशाय महादेवाय ते नमः। मंत्र फिर से समझते हैं। ओम महेशाय त्रिनेत्राय नमस्ते शूलपाणये प्रणते क्लेशनाशाय महादेवाय ते नमः। आपको किसी अन्य उपाय की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं रहेगी। स्वयं महादेव आपके बिगड़े हुए भाग्य को संवारेंगे। तुलसी बाबा ने लिखा भी है कि भावी हूं मेट सकई त्रिपुरारी, यानी जो आपका भविष्य है, जो भावी है, जो होने वाला है, इसको सिर्फ शिवजी मिटा सकते हैं, बदल सकते हैं, सुधार सकते हैं। इस भाव को पूरी दृढ़ता से अगर आप पकड़ते हैं, अटूट विश्वास रखते हैं, तो कुछ दिन बीतेंगे, हफ्ते बीतेंगे, महीना बीतेगा और चमत्कार आप खुद देखेंगे। ऐसे ही जो भगवान श्री कृष्ण के भक्त हैं या नारायण के सेवक हैं, वो सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठें, स्नान से निवृत्त हों, भगवान श्री कृष्ण के मंदिर जाएं, माखन मिश्री का भोग लेकर जाएं, साथ में 2 तुलसी के पत्र भी अवश्य हों। ये सारा भोग भगवान को अर्पित करें, केसर मिले हुए जल से भगवान को अर्पित करें, प्रणाम करें दंडवत उनके सामने, और फिर कहें कि हे प्रभु, जैसे अर्जुन सात्यकी अक्रूर द्रौपदी पर आपने कृपा की, क्योंकि वो आप पर निर्भर हो गए थे और पूरी तरीके से निर्भय हो गए थे, वैसे मैं भी आपकी शरण में हूं, आप पर पूरी तरीके से निर्भर होकर निर्भय होना चाहता हूं। इस प्रकार के भाव समर्पण के बाद में इस विशेष महामंत्र की 11 माला का जाप आप शुरू कर दीजिए। मंत्र इस प्रकार है: ओम कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणते क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। ओम कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणते क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। दर्शकों, आप कुछ ही समय बीतने पर अपने जीवन में एक आश्चर्यजनक गति से, एक बहुत तेज गति से सकारात्मक परिवर्तन देखेंगे। इसमें कोई भी संदेह नहीं, सारी समस्याओं का अंत हो जाएगा। तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशेष उपाय जो जीवन की बड़ी से बड़ी समस्या से आपको बाहर ला सकते हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारी दर्शक अमृता जी की सूरत से। 13 सितंबर 1998 का जन्म है, पांच बज के चौवन मिनट सुबह, सूरत। सिविल सेवा में यानी आईएएस के एग्जाम में सफलता के योग बताइए।
देखिए अमृता जी, आपके लग्न में स्वराशि का प्रबल सूर्य बैठा है, जो अपने आप में एक बहुत ही बड़ा राजयोग है। साथ ही दशमेश शुक्र भी इसी के साथ बैठा है और पंचमेश गुरु की इन दोनों पे दृष्टि है सीधी। तो वो बताते हैं कि सूझबूझ से आप अपने करियर को प्लान कर रही हैं और सफलता भी आपको मिल जाएगी। लेकिन आपके साथ एक समस्या भी है कि आपके भाग्य भाव में नीच राशि का शनि बैठा है और भाग्य जो भाव का मालिक है वो मंगल, वो भी नीच राशि में बैठा है। तो ये क्या होगा कि आपको सफल होते होते लास्ट मोमेंट पे आपको रोक देगा। तो ऐसी स्थिति में शनि की शांति करवाइए, मंगल के सात गुना जाप कीजिए या आपने करवा लीजिए और मूंगा रत्न पहन लीजिए, बहुत बड़ा आपको लाभ होगा, अड़चने हट जाएगी, जीवन में आप सफल हो जाएंगे। इसके अलावा नित्य आप मंगल गायत्री का खुद जाप कीजिए, हनुमान चालीसा का पांच पाठ नित्य करती रहिए। अक्टूबर 2024 के बाद आपकी नौकरी लग जाएगी। आज की दूसरी जन्म पत्रिका ये हमारे दर्शक श्रीकांत शर्मा जी की सीकर से 9 जून उन्नीस सौ चौरानवे का इनका जन्म है, दस बज के उनसठ मिनट सुबह, सीकर। प्रश्न है, विवाह में विलंब हो रहा है, उपाय बताइए। देखिए श्रीकांत जी, आपके सप्तम भाव यानी विवाह भाव में शनि बैठे हैं, स्वराशि के यानी प्रबल शनि बैठे हैं। शनि का काम होता है विलंब करना, धीमी गति करना। तो ऐसे में सामान्य बात है कि विवाह में समय लगवाएंगे। आपके अभी विवाह योग तो चल रहा है, अप्रैल 2024 तक ये योग प्रबलता से बना हुआ है। आप नित्य सुंदरकांड का पाठ शाम के वक्त कीजिए, शनि पीड़ा शांति के संकल्प के साथ। और नीम, पीपल, बरगद के वृक्ष शनिवार के दिन अधिक से अधिक संख्या में लगाइए ताकि ये आपके अड़चने ना लगाएं। ऐसा करेंगे तो आपका अप्रैल 2024 तक विवाह तय हो जाएगा। तो ये था आज का पंचांग, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए उपायों को सटीक विधि सही समय पर करके पूरा पूरा आप लाभ उठाएंगे। और ज्ञान चर्चा में जो हमने राशियों के अनुसार समझा है कि कौन से वृक्ष लगाने चाहिए, इसे अपने जीवन में प्रैक्टिकली आप उतारेंगे। इस कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
गुड मॉर्निंग, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं news18 के हमारे इस खास कार्यक्रम Bhagyam में और Bhagyam के भी इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के थ्रू जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है। हम डिवाइन गाइडेंस लेते हैं एक से लेकर नौ मूलांक तक की। कौन सी रीडिंग आपके लिए रहने वाली है उसका उदाहरण मैं आपको देती हूँ एक एग्जाम्पल के द्वारा कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 16 यानी कि 16, तो एक और छह को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर सात। तो नंबर सात होगा आपका मूलांक और आज की तारीख है 5 जून 2023। आज की तारीख नंबर पाँच, जिसके स्वामी हैं बुध, और बुध के जो देव हैं वो हैं हमारे गणेश जी। तो बुध ग्रह का क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है आज एक से लेकर नौ मूलांक तक के जातकों पर, आइए आज के एपिसोड में हम जानते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हर रोज की तरह मैं आपको बताना चाहूंगी दोस्तों कि जो हम ये रीडिंग कर रहे हैं ये एकदम जनरल प्रेडिक्शन है। अगर आप में से किसी को भी लगता है कि आपकी रीडिंग थोड़ी बहुत भी नेगेटिव आई है तो अपने मनोबल को बिल्कुल भी डाउन ना होने दीजिए। कहा जाता है मन के हारे हार है और मन के जीते जीत। जितना ज़्यादा भीतर से अपने आप को मजबूत रखेंगे उतना ही ज़्यादा अच्छे तरीके से किसी भी प्रकार के हर्डल को, चैलेंज को आप ओवरकम कर सकते हैं। और दोस्तों आज की जो तारीख है ना वो बहुत ही ज़्यादा ऑस्पिशियस है, नंबर फाइव, क्योंकि पाँच नंबर जो होता है, पाँच नंबर के जो जातक होते हैं या पाँच नंबर के जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं वो बहुत ही अच्छे होते हैं, क्योंकि पाँच नंबर जो है वो पैशन का नंबर भी होता है। पाँच नंबर ट्रैवलिंग का नंबर होता है, एक जिद का नंबर होता है। पाँच नंबर के जो जातक होते हैं ना मूलांक के, वो बहुत ज़्यादा मतलब पैशनेट होते हैं, किसी एक चीज़ के पीछे लग गए तो उसको पूरा करके ही दम लेते हैं। तो बहुत ही अच्छी क्वालिटीज़ हैं नंबर पाँच की। तो आइए दोस्तों बिना देर किए हमारे आज के कार्यक्रम की हम करते हैं शुरुआत मूलांक एक के जातकों को आज पाँच जून 2023 के लिए। और माँ भगवती हमें गाइड कर रही हैं। ग्रीन तारा माँ का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपके लाइफ में काम की अधिकता रह सकती है, बहुत सारे काम जो है वो आपको आज के दिन कंप्लीट करने पड़ सकते हैं और कहीं ना कहीं जो पेंडिंग काम है उनको भी पूरा करने का टास्क आज आपको मिल सकता है। तो आज थोड़ी सी फ्रस्ट्रेशन की स्थिति रह सकती है, थोड़ा हेल्थ पर भी उसका इफेक्ट आ सकता है, तनाव बना रह सकता है। तो आपको क्या करना है कि आपको सहायता ले लेनी है। सहायता मांगने में, प्राप्त करने में किसी प्रकार की झिझक आपको नहीं करनी है। तो आपके ऑफिशियल लाइफ में भी और आपकी पर्सनल लाइफ में भी अगर आपको किसी तरह की हेल्प की ज़रूरत हो तो आप बिल्कुल भगवान को भी याद करें और साथ ही साथ अपने मित्रगण को या अपने परिवारजन को सहायता अवश्य ही मिलेगी। आपका दिन शुभ हो। आइए दोस्तों जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें माँ भगवती आज के दिन के लिए क्या गाइड कर रही हैं आज पाँच जून 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमसे कहा जा रहा है ट्रू लव का कार्ड है। आज के दिन आपकी मुलाकात आपके किसी प्रियजन से हो सकती है, जिनसे आप प्रेम करते हैं उनसे आज आपकी मुलाकात होगी और कहीं ना कहीं प्रेमपूर्ण बातें भी होंगी। प्रेम प्रसंग का दिन है। कुल मिला के आज के दिन आपका पूरा ध्यान जो है वो हार्ट चक्रा पर फोकस रहने वाला है, जिसका ग्लो आज पूरे दिन आपके चेहरे पर नजर आएगा। साथ ही साथ जो लोग सिंगल हैं वो मिंगल भी हो सकते हैं, कमिटमेंट आ सकते हैं, विवाह के प्रस्ताव भी मिल सकते हैं।
और साथ ही साथ यहाँ हम बात कर रहे हैं प्रेमी जोड़ों की और साथ ही साथ उन चीज़ों की जिनसे कि हम प्रेम करते हैं। तो ऐसी करियर अपॉर्चुनिटीज़ या ऐसे लोगों से भी आपकी मुलाकात हो सकती है जो आप बहुत ईगरली जिसे पाना चाहते हैं। अपने करियर के अंदर आपको ऐसी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है या ऐसे किसी विशेष व्यक्ति से भी आपकी मुलाकात हो सकती है जो आपकी ग्रोथ कराने में आपकी सहायता करे। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं। आज 5 जून 2023 के लिए और मूलांक तीन के लिए हमसे कहा जा रहा है क्वाइट टाइम। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन शांति बनाए रखने की ज़रूरत है, अपने वाणी पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता है। अत्यधिक बोलना या बेफजूल बोलना आज आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। कहीं ना कहीं बनते हुए कार्यों को आपकी ज़बान बिगाड़ सकती है अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो। और थोड़ा सा आपको फोकस करना है अपने ईगो के ऊपर। आपको अपने ईगो को अपने कंट्रोल में रखना होगा। ईगो आपको कंट्रोल में करेगा तो नुकसान आपका है। तो कुल मिला के जितना हो सके आज के दिन आप शांत रहने की कोशिश करें, क्योंकि आज के दिन जितना ज़्यादा आप शांत होंगे, जितना ज़्यादा आप बैलेंस्ड होंगे, उतना ही सही निर्णय ले पाने में सक्षम होंगे। साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि अगर आप आज के दिन ध्यान करते हैं यानी कि मेडिटेशन करते हैं तो आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 5 जून 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमको कहा जा रहा है गो आउटसाइड का कार्ड है। ये जो कार्ड है इसके दो मतलब निकलते हैं। सबसे पहला तो ये कि फिजिकल तौर पे आप बहुत ज़्यादा भीतर भीतर रह रहे हैं। हो सकता है कि आपका जो काम है वो खाली ऑफिस में बैठने का हो, तो आपको कहा जा रहा है कि अपने घर से बाहर निकलिए, अपने ऑफिस से बाहर निकलिए, अपनी सराउंडिंग से बाहर निकलिए, नेचर में जाइए, क्योंकि प्रकृति से बड़ा हीलर कुछ भी नहीं है। तो कहीं ना कहीं आपको प्रकृति में जाने की ज़रूरत है, आपको बाहर निकलने की ज़रूरत है, कुछ नए नेटवर्क बनाने की ज़रूरत है, आपको अपने कार्यों को आगे बढ़ाने के लिए कुछ नए लोगों से भी मिलने की ज़रूरत है। और दूसरा मतलब ये भी निकलता है कि जो आपकी अपनी संकीर्ण विचारधारा है, संकीर्ण मानसिकता से आज आपको बाहर निकलना है। किसी भी प्रकार से आपको बहुत ज़्यादा नैरो माइंडेड नहीं होना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 5 जून 2023 के लिए। आज की तारीख भी है नंबर पांच और मूलांक पांच की ही हम बात कर रहे हैं और हमसे गाइड किया जा रहा है कंपैशन का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि बहुत ज़्यादा लोगों को देखकर, उनकी परिस्थितियों को देखकर आप उन्हें जज कर रहे हैं। ये अच्छी है, ये बुरी है, ये ऐसा बोलती है या वैसा बोलती है। आज आपको इन सब चीज़ों को इग्नोर करना होगा। आज के दिन जितना ज़्यादा आप अगर जजमेंट में फंसेंगे उतना ही बड़ा नुकसान आपका अपना है। आज के दिन किसी को भी जज नहीं करना, क्योंकि हर कोई व्यक्ति जैसा व्यवहार कर रहा है वो उनकी परिस्थिति वश कर रहा है, समय के अनुसार कर रहा है। तो आपको क्या करना है, आपको सबको लव और कंपैशन से ही देखना है।
आपकी आंखों पर किस रंग का चश्मा है वही आपको उसी प्रकार की दुनिया दिखाता है। तो अगर आपको आज लग रहा है कि बहुत ज़्यादा लोगों में प्रॉब्लम दिखाई दे रही है, लोगों के अंदर आपको गलतियां नज़र आ रही हैं, तो अपने चश्मे को चेंज कर लें। कुल मिला के खुद के ऊपर काम करें, लव और कंपैशन में जिएं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 6 के लिए माँ भगवती हमें आज क्या गाइड कर रही हैं 5 जून 2023 के लिए। और मूलांक 6 के लिए हमको कहा जा रहा है फर्टिलिटी का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है आज का दिन बहुत अच्छा है, जिस भी कार्य में हाथ डालेंगे आपके कार्य सफल होंगे। तो जितना अच्छे से आज की दिन का आप उपयोग कर सकते हैं बिल्कुल करें। विशेष तौर पर वो लोग जो कि कृषि के क्षेत्र से हैं या जिनका अनाज का कार्य है, ऐसे लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। अगर आप प्रकृति के लिए काम करना चाहते हैं तो आज का दिन आपका बहुत अच्छा है। एनवायरनमेंट के लिए अगर आप काम करते हैं, कुल मिला के आज के दिन आपको ज़रूर सफलता मिलेगी। आज के दिन की ऊर्जाएं बहुत अच्छी हैं, आप कोई नया कार्य भी आरंभ कर सकते हैं। अगर आप पार्टनरशिप में मिलकर काम करते हैं तो भी आपका कार्य बहुत अच्छा निकलेगा। कुल मिला के आज का दिन रिसीव करने का है बहुत सारी अच्छी ऊर्जाओं को, डिवाइन एनर्जीज को। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 7 के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 5 जून 2023 के लिए। और मूलांक 7 के लिए हमें कहा जा रहा है क्वाइट टाइम। आपको कहा जा रहा है कि आज का जो दिन है वो भीड़ भाड़ से अलग खुद के ऊपर फोकस करने का है। थोड़ा शांति बनाए रखें। किसी प्रकार का अगर वाद विवाद की आसपास कोई ऐसा माहौल या बातचीत चल रही हो तो अपने आप को ऐसी चीज़ों से थोड़ा सा आज आपको दूर रखना है। आपको अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना है। किसी भी प्रकार की ऐसी कोई बात आपको नहीं कहनी है जो कि कड़वाहट ले आए या आपस में मनमुटाव की स्थिति बना दे। कुल मिला के आज का दिन जितना हो सके खुद के ऊपर फोकस करें, अपने टैलेंट को आगे बढ़ाने में फोकस करें और आपका टैलेंट आपको किस तरह से अच्छी अपॉर्चुनिटीज दिला सकता है उसके ऊपर आज आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 8 के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं आज 5 जून 2023 के लिए। और मूलांक 8 के लिए हमें कहा जा रहा है होम का कार्ड है। आज के दिन आपके घर में नया मेहमान आ सकता है, कोई नया गिफ्ट आ सकता है या आप अपने घर के लिए कोई नया आइटम खरीद सकते हैं, आप वाहन भी खरीद सकते हैं या फिर आप एक नया घर भी खरीद सकते हैं। साथ ही साथ ये भी आ रहा है कि आपके घर की ऊर्जाओं के अंदर परिवर्तन आने वाला है। तो कुल मिला के आज आपका पूरा ध्यान अपना परिवार और अपने घर पे होगा। आज आपके घर में कोई मांगलिक उत्सव भी हो सकता है, रिश्तेदार भी आ सकते हैं। आपका पूरा फोकस आज अपने काम की बजाय अपने घर पे रहेगा। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक 9 के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 5 जून 2023 के लिए। और मूलांक 9 के लिए हमसे कहा जा रहा है, हाई प्रीस्टेस का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है आज के दिन माँ के समान कोई स्त्री आज आपकी सहायता कर सकती है। अब वो माँ के समान है यानी कि आपसे आयु में बड़ी है, आपकी मदर हो सकती हैं, बड़ी बहन हो सकती हैं, या आपके ऑफिस में आपकी कलीग हो सकती हैं, आपकी बॉस भी हो सकती हैं। तो कुल मिला के आज के दिन आपसे बड़ी जो स्त्री हैं उनका आपको पूरा सहयोग प्राप्त होने वाला है। और ये जो स्त्री हैं ये बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल हैं, बहुत ज़्यादा समझदार हैं, आपकी गुरु भी हो सकती हैं। तो आज आपको उनको फॉलो करना, उनकी बात को मानना बहुत आपके लिए अच्छा रहने वाला है। उनकी ब्लेसिंग्स आपके साथ है और आपके जो भी आप कार्य क्षेत्र आपका जो है उसमें आपको बहुत अच्छी नॉलेज वो प्रदान कर सकती हैं, ब्लेसिंग्स दे सकती हैं, जिससे कि आपको जिस चीज़ की आवश्यकता है वो आपको आज प्राप्त हो जाए। तो कुल मिला के आज का दिन अच्छा है। आ, अगर मैं आध्यात्मिक रूप से बात करूं तो जो माँ भगवती के भक्त हैं, जो कि शक्ति की उपासना करते हैं, शक्ति उपासक हैं, उनको आज देवी कृपा पूरी पूरी प्राप्त होने वाली है। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी 1 से लेकर 9 मूलांक तक की। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो यहाँ दिए नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आप इतना प्रेम और सम्मान हमारे कार्यक्रम को देते हैं, उसके लिए हमारी पूरी टीम आपको धन्यवाद देती है। आपके भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।